नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आप अपने घर पर कोई भी आयुर्वेदिक ऑयल कैसे बना सकते हैं। आज हम बात करेंगे प्याज के ऑयल के बारे में। आप अपने घर पर प्याज का ऑयल किस प्रकार तैयार कर सकते हैं, मैं इस वीडियो में आपको प्याज के ऑयल को बनाने की विधि के बारे में बताऊंगा। अगर दोस्तों आपके बालों में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस ऑयल का यूज कर सकते हैं। अगर आपके बाल समय से पहले बहुत ही ज़्यादा गिरते हैं या फिर दोस्तों आपके समय से पहले ही आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं या आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा Hairfall है या आपके बालों में दोस्तों Dandruff की प्रॉब्लम है तो आप इस ऑयल को अपने घर पे बना सकते हैं। आपके बालों में अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस प्याज के ऑयल का यूज कर सकते हैं। देखते हैं इसे कैसे आप अपने घर पर बनाते हैं दोस्तों। इसके लिए आपको दोस्तों
मीडियम साइज़ के आपको चार प्याज ले लेने हैं दोस्तों। अगर प्याज की बेनिफिट की बात करें अपने बालों के लिए तो प्याज के रस में एलोपेशिया का इलाज किया जाता है, जो बाल झड़ने को रोकता है। यह बालों और स्काल्प को पोषक देता है। प्याज के रस में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इस कारण यह स्काल्प में होने वाली किसी भी प्रकार के संक्रमण से बचाकर बालों को झड़ने से रोकता है। इसमें प्रचुर मात्रा में सल्फर होता है, जो स्काल्प के ब्लड सर्कुलेशन में सुधार कर नए बालों को जमने में मदद करता है। प्याज का रस बालों के घनत्व को बढ़ाता है, जिससे आपके बाल बहुत ही ज़्यादा घने हो जाते हैं। इसके साथ में आपको 12 से 15 कली लहसुन की ले लेनी है। अगर लहसुन की बेनिफिट की बात करें आपके बालों के लिए तो लहसुन में कोलेजन भी होता है, जो बालों को लंबा करने में सहायक होता है। लहसुन में मौजूदा सेलेनियम रक्त परिसंचरण को बढ़ाने में मदद करता है, इससे आपके बालों को अधिक पोषण मिलता है। यह बालों की रोम को साफ करता है, मजबूत बनाता है और खोपड़ी पर गंदगी इकट्ठा होने से भी रोकता है। लहसुन अपने बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होती हैं दोस्तों। अगर नेक्स्ट आपको एक कटोरी कढ़ी के पत्ते ले लेने हैं। अगर कढ़ी के पत्ते की आपके बालों के लिए बेनिफिट की बात करें तो बालों के विकास के लिए, बालों को लंबा और मजबूत करने में, सफ़ेद बालों को रोकथाम के लिए भी और अपने बालों में Dandruff होने से बचाता है और स्कैल्प के संक्रमण में तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होता है कड़ी के पत्तों का दोस्तों। नेक्स्ट आपको दो चम्मच मेथी के दाने ले लेने हैं। अगर मेथी के दानों का बेनिफिट अपने बालों के लिए बेनिफिट की बात करें तो मेथी बालों के लिए बहुत ही काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसमें अधिक मात्रा में प्रोटीन होती हैं जो बालों के विकास में तेज़ी लाने में सहायक होती हैं। मेथी बालों को झड़ने में, उन्हें काला बनाने में व रूसी दूर करने में मददगार होती हैं। साथ ही बालों को घना, स्वस्थ और मजबूत भी बनाती हैं दोस्तों। इन मेथी के दानों को आपको दोस्तों दो घंटे तक पानी में भिगो कर रखना है दोस्तों। इन सभी को एक मिक्सर में अच्छे से आपको पीस लेना है और एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है। इन सभी को इस पेस्ट को अलग आपको रख देना है। इसके बाद में नेक्स्ट आपको 250 ml का कोकोनट का ऑयल लेना है। इसके साथ में ही आपको 250 ml एक सरसों का तेल ले लेना है। इन दोनों तेल को मिक्स करके या आपको आपको इसके साथ में पेस्ट को, जो अपने पेस्ट बनाया है उसको अच्छे से इन दोनों तेल में मिक्स करना है और 45 मिनट तक धीमी से आंच में आपको गैस पर इसको पकाना है अच्छे से। इस प्रकार आपका ऑयल तैयार हो जाएगा। इसके साथ में आपको ईवियन 400 के चार कैप्सूल इसके अंदर ऑयल के अंदर मिला देने हैं दोस्तों। तो आपका ऑयल अच्छा एक प्याज का ऑयल आपके घर के अंदर तैयार हो जाएगा। इसको आपको एक कांच की शीशी में अच्छे से भर के रख देना है अपने घर पे। इसका यूज़ आपको हफ्ते में दो से तीन बार अपने बालों में करना है दोस्तों। और इस ऑयल को अच्छे से अपने बालों में मसाज करनी है। पंद्रह से बीस मिनट तक अपने बालों में अच्छे से इस ऑयल को मसाज कर लेनी है, जिससे आपकी जड़ें इन ऑयल से मजबूत हो जाएगी, आपका झड़ने का प्रॉब्लम भी पूरा दूर हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद में आपको पाँच से छः घंटा अपने बालों में रखने के बाद अच्छे से कोई भी शैम्पू से वॉश कर लेना है दोस्तों। तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा दो से तीन हफ्ते में आपके बाल बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और जितनी भी आपकी प्रॉब्लम हो ये झड़ने की, सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
आज तक के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए अपना ख्याल।